हेलो दोस्तों, welcome to Gtech poly. तो कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी लोग बेहतरीन, जबरदस्त और जिंदाबाद होंगे। तो स्वागत है आप सभी का इस ब्यूटीफुल सेशन में। फटाफट से आ जाइए सब लोग। Good morning to all of you, very good morning. आ जाइए सभी लोग फटाफट से। Very good morning, very good morning. तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आप लोगों का जो अगला चैप्टर है। गुड मॉर्निंग कबीर, आ जाइए सभी लोग फटाफट से, आ जाओ सभी प्यारे दोस्त। Very good morning, very good morning, आ जाइए सभी प्यारे दोस्त फटाफट से। गुड मॉर्निंग हेमंत, आ जाइए सभी लोग। थोड़ा सा वेट कर लेते हैं फिर शुरुआत करते हैं। Very good, very good. Good morning Naitik, आ जाइए सभी लोग। सब सो सो के जग रहे हैं अभी। Very good morning, very good morning दोस्तों। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं जो आप लोगों का अगला चैप्टर है, that is vibration. Theory of machine में आपका अगला चैप्टर है वाइब्रेशन, जो कि, अ, कहीं ना कहीं थोड़ा सा एक जो मैंने आपको पीछे पढ़ाया था अनबैलेंसिंग क्यों आता है मशीन्स में, उसको हम क्यों बैलेंस करते हैं, तो उस अनबैलेंसिंग के कारण से कुछ ना कुछ जो डिस्टर्बेंस होता था मशीन्स में क्या होता था, उसके बारे में हम यहाँ पे डिटेल में डिस्कस करेंगे बारी बारी से। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि आप लोगों को इसमें पढ़ना क्या क्या है वाइब्रेशन में। तो वाइब्रेशन में जनरली आप लोगों को कुछ चीज़ें पढ़नी है, क्या क्या पढ़नी है उसमें देखिए यहाँ पे उसके कुछ क्लासिफिकेशंस पढ़ने हैं कि कौन कौन से, जैसे लॉन्गिट्यूडनल वाइब्रेशन हो गया, ट्रांसवर्स वाइब्रेशन हो गया, टोर्सनल वाइब्रेशन हो गया। उसके बाद में हम थोड़ा सा इसमें न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे कि हाँ कैसे कैसे इसको फाइंड आउट करते हैं। फिर डैम्पनिंग ऑफ वाइब्रेशन पढ़ना है कि वाइब्रेशन की डैम्पनिंग क्या होती है दोस्तों। फिर इसके कारण क्या होते हैं, इनके काज के बारे में पढ़ना है। निवारण, भाई किसी का कारण है तो निवारण भी होगा, ठीक है सर, निवारण भी पढ़ेंगे इसके हम लोग, रेमेडीज के बारे में पढ़ेंगे, इसके क्या इफेक्ट आते हैं, अल्टीमेटली हम लोग पढ़ते क्यों हैं, इसके क्या क्या हार्मफुल इफेक्ट हैं, तो इसके बारे में हमको यहाँ पे डिटेल में डिस्कस करनी है। ठीक है दोस्तों, बीच में आपकी क्लासेस, अ, स्टॉप की गई थी, कुछ रीजंस थे इसके, अ, इसके, इसके इस नाते आपकी क्लास नहीं हो रही थी। अब आपकी क्लासेस डेली कंटिन्यू रहेंगी, ठीक है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। वाइब्रेशन क्या होता है, अपने आप से एक बार डेफिनेशन बताइए कि वाइब्रेशन आपके एंड से क्या होता है। कंपन, ऐसे आप लोग कहते होंगे ना कि धरती कंप रही है, कंप रही है, कंपन जो भूकंप वगैरह बोलते हैं वो भी एक तरह का ही कंपन ही है। वाइब्रेशन का डेफिनेशन आप अपने एंड से बताइए, उसके बाद मैं बताता हूं कि होता क्या है ये।
अच्छा अच्छा, बताइए सब लोग वाइब्रेशन क्या होता है एक बार अपने एंड से। ओके ओके, सुनिए ध्यान से, मैं बता रहा हूं आपको। जैसे मान लीजिए कोई भी बॉडी क्या है, वो अपने मीन पोजीशन पे खड़ी है, ठीक है, कोई इलास्टिक बॉडी अपने मीन पोजीशन पे खड़ी है, हम उसको क्या कर रहे हैं, थोड़ा सा डिस्टर्बेंस दे रहे हैं। जैसे मान लीजिए ये कोई बॉडी है, ठीक है, ये कोई बॉडी है, ये कोई बॉडी है, ठीक है, वो अपने मीन पोजीशन पे ऐसे रुकी हुई है, ठीक है, यहाँ पे ऐसे मीन पोजीशन पे ये रुकी हुई है। हम क्या कर रहे हैं, इसको थोड़ा सा डिस्टर्बेंस दे रहे हैं। डिस्टर्बेंस मतलब क्या हुआ कि हम कुछ अनबैलेंस फोर्स दे रहे हैं इसको, कुछ अनबैलेंस फोर्स दे रहे हैं इसको। ये क्या कर रहा है दोस्तों, ये क्या कर रहा है, टू एंड फ्रो मोशन करना शुरू कर दे रहा है। मतलब ये क्या कर रहा है, इस साइड में मोशन कर रहा है, इस साइड में, टू एंड फ्रो मतलब इधर उधर मोशन करना शुरू कर दे रहा है, इधर उधर मोशन करना शुरू कर दे रहा है। और ये मोशन को क्या कर रहा है बार बार, ये टू एंड फ्रो जो मोशन है दोस्तों, टू एंड फ्रो मोशन मतलब इधर उधर जो मोशन है, इसको क्या कर रहा है, ये रिपीट कर रहा है। क्या कर रहा है, रिपीट कर रहा है, रिपीट कर रहा है, रिपीटेडली लगा रहा है, ठीक है। जैसे यहाँ पे आप ध्यान से देखिए, ये चार्जर है, ठीक है, मैं इसको क्या कर रहा हूं, एक पेंडुलम की भांति बना लिया हूं और मैं इसको क्या कर रहा हूं कि एक थोड़ा सा डिस्टर्बेंस दे रहा हूं, थोड़ा सा डिस्टर्बेंस दे रहा हूं। ये क्या कर रहा है, टू एंड फ्रो मोशन कर रहा है ना, इधर उधर इधर उधर क्या कर रहा है, मोशन कर रहा है। अगर हम लगातार इस पे ऐसे डिस्टर्बेंस लगाते जाएं, लगाते जाएं, लगाते जाएं, लगाते जाएं, तो क्या इसका मोशन रुकेगा? नहीं रुकेगा। लगातार लगाते जाए तो क्या इसका मोशन रुकेगा? नहीं रुकेगा। ये भी एक तरह का क्या है दोस्तों, वाइब्रेशन है, पार्ट का हिलना डुलना। Very good, very good, very good, ठीक है। तो वाइब्रेशन का मतलब क्या होता है दोस्तों, सिंपली समझो ये कि जो हमारे पार्ट्स होते हैं उनमें अगर हम थोड़ा सा डिस्टर्बेंस दे रहे हैं, ठीक है, मशीनी एलिमेंट हो गए, कंपोनेंट हो गए, पार्ट हो गए, उसमें हम अगर क्या कर रहे हैं, थोड़ा सा डिस्टर्बेंस दे रहे हैं, मतलब कुछ हम क्या कर रहे हैं, अनबैलेंस फोर्सेस लगा रहे हैं, इस कारण से वो क्या कर रहा है, अगर वो टू एंड फ्रो मोशन क्या कर रहा है, रिपीटेडली लगाता जा रहा है, करता जा रहा है, करता जा रहा है, करता जा रहा है, तो इस तरह के जो यहाँ पे ऑक्सीलेशन वाले मोशंस होते हैं इनको हम लोग कहते हैं, क्या कहते हैं दोस्तों, वाइब्रेशन कहते हैं, ठीक है। देखिए ध्यान से इसका डेफिनेशन क्या होगा, जो लिखना है डेफिनेशन देखिए आप ये भी लिख सकते हैं जो मैंने आपको बताया कि टू एंड फ्रो मोशन क्या कर रहा है, वो रिपीट कर रहा है, रिपीट कर रहा है। और आप सभी प्यारे दोस्तों को पता होगा कि जैसे हमने आईसी इंजन देखा है, जो आईसी इंजन होता है दोस्तों, आईसी इंजन, आईसी इंजन में क्या होते हैं, बहुत सारे पार्ट्स लगे होते हैं, बहुत सारे पार्ट्स लगे होते हैं। इसमें क्या होता है, रेसिप्रोकेटिंग मोशन होता है, रोटरी मोशन होता है। तो इन सभी मोशंस के कारण से क्या होता है दोस्तों, कुछ ना कुछ इसमें अनबैलेंस फोर्सेस डेवलप होते हैं। अनबैलेंस फोर्सेस जो मैंने आपको बताया पीछे, उस अनबैलेंस फोर्सेस के कारण से क्या होता है दोस्तों, इसमें अनबैलेंसिंग प्रोड्यूस होती है। वो अनबैलेंसिंग क्या करती है, वाइब्रेशन पैदा करती है।
वो अनबैलेंसिंग क्या करती है, वाइब्रेशन पैदा करती है। तो ये भी दोस्तों क्या है, ये भी एक तरह का वाइब्रेशन ही कर रहा है। वाइब्रेशन का मेन रीजन क्या निकल के आ रहा है यहाँ से, आप लोगों के दिमाग में एक चीज आ रहा होगा कि सर कहीं ना कहीं इसका जो सबसे बड़ा रीजन दिखाई दे रहा है वो क्या दिखाई दे रहा है हमको, अनबैलेंस फोर्सेस। अनबैलेंस फोर्सेस मतलब जो यहाँ पे असंतुलित बल पैदा हो रहे हैं। अगर आपको इसको फील करना है तो आप सिंपली क्या करिए, अगर आपके घर पे सेंट्रीफ्यूगल पंप हो, यानी जो पंप सेट मशीन होता है, जब वो रनिंग कंडीशन में हो तो आप उस पर हाथ रखिए। चलिए ठीक है, इतना दूर भी मत जाइए आप लोग। आप सिंपली क्या करिए, अगर आपके घर वॉशिंग मशीन है वो रनिंग कंडीशन में है, आप उस पर हाथ रख के खड़े हो जाइए। हाथ रख के खड़े होंगे तो आपको कुछ कैसा दिखेगा, ऐसे ऐसे दिखेगा। आपका मोशन क्या दिखेगा, ऐसे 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 ऐसे, कुछ ऐसे मोशन होगा ना, ऐसे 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 मोशन होगा ना, ऐसे ऐसे। ये भी क्या है दोस्तों, टू एंड फ्रो मोशन है। किसके सापेक्ष, एक मीन पोजीशन है, मतलब जहां जब वो स्थिर था तो उसका एक मेन पोजीशन था वॉशिंग मशीन का, लेकिन जब वो रनिंग कंडीशन में तो उस कारण से टू एंड फ्रो मोशन हो रहा है, ऐसे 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 ऐसे। ये भी एक वाइब्रेशन है, ठीक है। तो यहां से जो डेफिनेशन निकल के आता है वाइब्रेशन का दोस्तों, वो क्या होता है कि कोई भी बॉडी अगर टू एंड फ्रो मोशन क्या कर रही है, रिपीटेडली लगा रही है, रिपीटेडली लगा रही है, उस तरह के मोशन को हम लोग क्या कहते हैं, वाइब्रेशन कहते हैं, ठीक है। अब आ जाइए आगे बात करते हैं, इसका डेफिनेशन क्या होगा। वेरी गुड वेरी गुड, ये भी बहुत सही बहुत सही। जहां आप लोग फील कर लो, बस वाइब्रेशन आपको फील करना है, ठीक है। तो ये देखिए ध्यान से, आपको जो डेफिनेशन लिखना है आप इसको भी लिख सकते हैं, वो भी लिख सकते हैं कि किसी प्रत्यास्थ अंग, कंपन किसी प्रत्यास्थ अंग या अवयव द्वारा एक निश्चित समय अंतराल पर असंतुलित बल, अनबैलेंस फोर्सेस के कारण से उत्पन्न की गई क्या है, एक गति है। अनबैलेंस फोर्सेस के कारण से उत्पन्न की गई एक गति है तो दोस्तों। तो vibration can be defined as the motion taken by an element. एक एलिमेंट के द्वारा मोशन लिया गया है, कब, जब उस पर हम क्या कर रहे हैं, अनबैलेंस फोर्सेस लगा रहे हैं for a definite time interval, ठीक है, ठीक है दोस्तों। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, वेरी गुड एम बासु। मैं कह रहा हूं ना, जहां आप लोग फील कर लो, समझ लो वहीं पे ही वाइब्रेशन है, ठीक है। बस ये डिपेंड करता है कि आप फील कैसे करते हो। अभी सिंपली अगर आपको और फील करना है, जहां आप बैठे हो वहां पे दौड़ना शुरू कर दो, ठीक है, वहां पे दौड़ना शुरू कर दो, फिर आपका जो हार्ट है ना, जो हार्ट है वो भी क्या करेगा, कुछ ना कुछ वाइब्रेट करेगा, ठीक है। ये भी वाइब्रेशन आप फील कर सकते हो। बाकी भूकंप आया था अभी जल्दी में ही, तब भी आपने फील किया होगा, ठीक है।
तो ये होता है दोस्तों कि किसी भी इलास्टिक मेंबर पे हम क्या कर रहे हैं, अनबैलेंस फोर्स लगा रहे हैं, तो उस कारण से जो उसमें मोशन पैदा हो रहा है उसी को हम लोग कहते हैं वाइब्रेशन। ठीक है, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब इसी से रिलेटेड कुछ टर्मिनोलॉजी आते हैं, इसमें क्या क्या है वो टर्मिनोलॉजी उसके बारे में हम लोग देखते हैं। वाइब्रेशन से संबंधित जैसे हमने गियर में पढ़ा था कुछ टर्मिनोलॉजी, उसी तरह से वाइब्रेशन में भी कुछ टर्मिनोलॉजी है। क्या क्या है वो टर्मिनोलॉजी ध्यान से देखिए। एक होता है दोस्तों पीरियोडिक मोशन। पीरियोडिक मोशन मतलब एक निश्चित समय अंतराल के पश्चात क्या हो रही है, अगर कोई गति लगातार क्या कर रही है, रिपीट कर रही है, तो उसको हम लोग कहते हैं पीरियोडिक मोशन। ठीक है, ध्यान से देखिए यहाँ पे आप लोग, मतलब कहना क्या चाह रहे हैं पीरियोडिक मोशन में, आप लोग ये देखिए ध्यान से, मैं कह रहा हूं जैसे मान लीजिए, जैसे सुनिए ध्यान से, मैं क्या कर रहा हूं कि एक बॉडी है, ठीक है, ऐसे एक बॉडी है, इस पे मैं क्या कर रहा हूं, एक, एक क्या कर रहा हूं, अनबैलेंस फोर्स लगा रहा हूं, इस पे अनबैलेंस फोर्स लगा रहा हूं, तो ये आपको कैसा दिखेगा, कुछ ऐसा ऐसा दिखेगा, कुछ ऐसा ऐसा दिखेगा, कुछ ऐसा ऐसा दिखेगा ना। तो अगर इसी को मैं ग्राफ पे प्लॉट करूं दोस्तों, ऐसे मान लीजिए इसका कर्व बनाऊं एक, तो कुछ कर्व ऐसा दिखेगा, कर्व मान लीजिए कुछ ऐसा दिख रहा है, जो कर्व है वो कुछ ऐसा दिख रहा है, ठीक है। आप इसको फील कर सकते हैं, फील करके बनाइए, ठीक है। सामने आप कोई ऐसे क्या करिए, एक मेंबर ले लीजिए, जैसे मैं इस मेंबर को ले लिया, मैंने इस पे अनबैलेंस फोर्स लगाया ऐसे, ये आपको क्या दिख रहा है, कुछ ऐसे दिख रहा है ना, ऐसे ऊपर नीचे कुछ दिख रहा है, ये इसका मीन पोजीशन है, मतलब जिस पोजीशन पे पहले ये था, ये मान लीजिए इसका मीन पोजीशन है। इस मीन पोजीशन के ये क्या कर रहा है दोस्तों, इधर उधर क्या कर रहा है, ये इस मीन पोजीशन के इधर उधर क्या कर रहा है, देखिए ध्यान से, वाइब्रेशन देखिए, ये देखिए ध्यान से, दिखा, इस मीन पोजीशन के इधर उधर क्या कर रहा है, ये वाइब्रेट कर रहा है। तो आप इसका अगर एक ग्राफ प्लॉट करोगे तो कुछ ऐसा ग्राफ दिखेगा, मतलब ये ऐसे ऊपर जा रहा है, फिर नीचे आ रहा है, फिर ऊपर जा रहा है, फिर नीचे आ रहा है, हाँ कि ना। तो इसमें अगर हम बात करें, ये अगर मोशन रिपीटेड हो रहा है, रिपीटेड हो रहा है, तो इस तरह के मोशन को हम कहते हैं पीरियोडिक मोशन, ठीक है। तो यही इसका डेफिनेशन है पीरियोडिक मोशन के निश्चित समय अंतराल के पश्चात, एक डेफिनिट टाइम इंटरवल के पश्चात अगर कोई भी गति क्या कर रही है, रिपीट कर रही है, तो इसको हम लोग कहते हैं पीरियोडिक मोशन, ठीक है। ऐसी गति जो निश्चित समय के पश्चात बार बार दोहराई जाती है, कई बार दोहराई जाती है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, आवर्त या कालिक गति कहते हैं। क्या कहते हैं, आवर्त या कालिक गति, ठीक है। Any motion which is repeated again and again, बार बार, ठीक है, रिपीट कर रही है after a certain time period, कुछ टाइम पीरियड के पश्चात, तो इस तरह के मोशन को हम लोग कहते हैं पीरियोडिक मोशन, ठीक है। हाँ, वेरी गुड, वेरी गुड, ठीक है।
देखो वाइब्रेशन आप लोगों को फील करना है, अभी शादियों का सीजन चल रहा है, ठीक है, जहां पे डीजे बज रहा हो जाके प्यार से खड़े हो जाओ, ठीक है, खड़े हो जाओ, जो फील होगा वाइब्रेशन ना, वो बहुत ही बेहतरीन वाला वाइब्रेशन फील होगा आपको, ठीक है। वहां भी आप वाइब्रेशन को फील कर सकते हो। तो आपको कुछ लगेगा, कुछ आ रहा है, कुछ जा रहा है, कुछ ऐसे ऐसे क्या कर रहा है, मेरी मीन पोजीशन के सापेक्ष में क्या कर रहा है वो, मेरी मीन पोजीशन के सापेक्ष में कुछ ऐसा हो रहा है, ऐसा हो रहा है, ठीक है, वही चीज है दोस्तों, ठीक है। तो ध्यान से देखिए ये क्या हो गया, इसका अगर एग्जांपल देखें तो वाइब्रेटरी मोशन हो गया और ऑक्सीलेटिंग मोशन हो गया, ठीक है। अब ध्यान से सुनिए सब लोग यहाँ पे, अगर मैं एक साइकिल की बात करूं तो एक साइकिल में कितने डिग्री का कोण बनता है आप लोगों को पता ही होगा। जैसे मैं एक साइकिल यहाँ पे ड्रा करूं सर्कल, तो पूरे सर्कल में कितने अंश का कोण बनता है ये आप लोग जानते हैं, कितने अंश का, 360 अंश का, 360 डिग्री का, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे एक साइकिल दर्शाना चाहें, जैसे मान लीजिए 0 डिग्री पे है, ये पाई हो गया, ये 2 पाई हो गया, तो ये आपको पूरा क्या दिख रहा है दोस्तों, ये एक कंप्लीट साइकिल दिख रहा है ना, इसी को हम लोग कहते हैं साइकिल, वन कंप्लीट साइकिल दिख रहा है ये आपको, तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, यहाँ पे साइकिल बोलते हैं। और ये जो मोशन आपको दिख रहा है इसी को हम लोग कहते हैं पीरियोडिक मोशन। ये टर्मिनोलॉजी आपको रटना नहीं है, ये आपको फील करना है, ठीक है। ये जो मोशन आपको दिख रहा है, ये जो मोशन है दोस्तों, यहाँ पे लिख लीजिए आप लोग, ये जो मोशन दिख रहा है आपको, इसी को हम लोग कहते हैं पीरियोडिक मोशन, पीरियोडिक मोशन। और इस मोशन के दौरान जो दोस्तों क्या होता है, मैक्सिमम डिफ्लेक्शन होता है किसी भी एक साइड में, जो मैक्सिमम डिफ्लेक्शन होता है दोस्तों ना, जैसे ये आपको दिख रहा है, ये जो मैक्सिमम डिफ्लेक्शन होता है इसी को हम लोग कहते हैं आयाम। आयाम मतलब एम्पलीट्यूड बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों इसको, एम्पलीट्यूड बोलते हैं, एम्पलीट्यूड बोलते हैं। इसी को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, आयाम बोलते हैं, ठीक है। मीन पोजीशन के सापेक्ष में जो मैक्सिमम डिफ्लेक्शन होता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, आयाम बोलते हैं। क्या इतनी बातें सबको समझ में आई, बताइए सब लोग, क्या ये बातें सबको समझ में आई जो मैंने आपको बताया, पीरियोडिक मोशन क्या होता है, एक साइकिल क्या होता है इसमें, और आयाम क्या होता है। तो आइए पहले इन टर्म्स को देख लेते हैं बारी बारी से। तो एक दोस्तों होता है आयाम, जो मैंने आयाम का आपको डेफिनेशन वो बताया पीछे, सेम चीज वही लिखा हुआ है कि कंपन गति के अंतर्गत अपनी माध्य स्थिति से, मीन पोजीशन से जो इधर उधर मैक्सिमम डिफ्लेक्शन होगा उसी को हम आयाम बोलते हैं। अंग का अधिकतम जो क्या होता है दोस्तों, डिस्प्लेसमेंट होता है, डिफ्लेक्शन होता है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, आयाम बोलते हैं, जो अधिकतम विस्थापन होता है।
अरिजीत राइफल, ये थ्योरी ऑफ मशीन है, ऊपर लिखा हुआ देखिए theory of machine, mechanical engineering fifth semester का सब्जेक्ट है, ठीक है। ऊपर बच्चे भी लिख रहे हैं कई सारे। The maximum displacement of an element from its mean position under vibration, vibration motion क्या कहलाता है दोस्तों? एम्पलीट्यूड कहलाता है। बात समझ में आई? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आगे हम लोग बढ़ते हैं दोस्तों, टाइम पीरियड क्या होता है? सिंपल सी बात है ना, एक साइकिल को पूरा करने में जो समय लग रहा है उसी को हम टाइम पीरियड कहते हैं। एक साइकिल को पूरा करने में जितना समय लग रहा है उसी को हम टाइम पीरियड कहते हैं, ठीक है। देखिए ध्यान से यहाँ पे, एक साइकिल को पूरा करने में, एक साइकिल को पूरा करने में, एक साइकिल को पूरा करने में दोस्तों, एक साइकिल को पूरा करने में, पूरा करने में जो टाइम लग रहा है ना, करने में जो समय लगता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों? टाइम पीरियड कहते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों? टाइम पीरियड बोलते हैं, ठीक है। इसी को हम लोग क्या कहते हैं? टाइम पीरियड कहते हैं। देखिए कैसे डेफिनेशन बन रहा है कि एक साइकिल को पूरा करने के लिए जो समय लगता है, एक साइकिल को पूर्ण करने में लिया गया समय क्या कहलाता है दोस्तों? टाइम पीरियड कहलाता है। It is a time taken to complete one cycle. Simple simple सा डेफिनेशन है, इसमें रटना आपको बिल्कुल भी नहीं है। अगर मैं आपको यहाँ पे फिर से एक बार बताऊं वही चीज जो मैंने आपको बताया है, अगर मैं पीरियोडिक मोशन की बात करूं तो ऐसी गति जो क्या कर रही है दोस्तों, बार बार क्या कर रही है, अगेन एंड अगेन क्या कर रही है, रिपीट कर रही है। क्या कर रही है? रिपीट कर रही है। पीरियोडिक मोशन, एक साइकिल मैंने आपको बताया, एक साइकिल में कितना 360 अंश का कोण बनता है, ये आपको पता ही है। एक साइकिल में क्या होता है, 360 अंश का कोण बनता है, ये आपको पता है। ये जो आपको ये दिख रहा है ये कंप्लीट साइकिल हो गया। एक साइकिल पूरा करने में जो समय लग रहा है उसको हम टाइम पीरियड कहते हैं। जो मैक्सिमम डिफ्लेक्शन होता है उसको आयाम बोलते हैं। बस यही चीज, ठीक है। <laughs> वेरी गुड, वेरी गुड, बहुत बढ़िया कबीर, ठीक है। आगे हम लोग बात करते हैं दोस्तों, आवृत्ति क्या होती है, आवृत्ति फ्रिक्वेंसी क्या होती है। आप लोग ऐसे सुनते होंगे ना, अरे सर मेरी फ्रिक्वेंसी क्या कर रही है, मैच नहीं कर रही है किसी से। मतलब जैसे अभी सुनिए ध्यान से, आपकी फ्रिक्वेंसी मेरे से मैच कर रही है तभी आप लोग हमसे पढ़ रहे हैं। एक चीज होता है ना कि हमारी फ्रिक्वेंसी किससे मैच कर रही है, क्या वो सामने वाला हमको सही चीज बता, वो सही से बता पा रहे हैं कि नहीं बता पा रहे हैं। जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, आपसे मेरी फ्रिक्वेंसी मैच कर रही है ना, ऐसे बोलते हैं आप लोग ना, सर से हमारी फ्रिक्वेंसी मैच कर रही है, ऐसा बोलते होंगे नॉर्मल टर्म में। लेकिन देखिए उसका डेफिनेशन क्या होता है दोस्तों, उसका डेफिनेशन एक यूनिट समय में जो चक्करों की संख्या होती है उसको हम लोग क्या कहते हैं, आवृत्ति कहते हैं। जैसे ध्यान से देखो, ये यूनिट टाइम में कितने चक्कर काट रहा है तुमको, आपको बताना है यहाँ पे।
ध्यान से देखो, फिर से देखो, फिर से आप बताना है कि कितने चक्कर लगा रहा है ये यूनिट टाइम में, मतलब एक मिनट में या एक सेकंड में कितना चक्कर लगा रहा है आपको बताना है। बताओ, बताइए सब लोग, ये क्या है? एक सेकंड में सुनो ध्यान से, देखो ध्यान से, एक सेकंड में कितने चक्कर लगा रहा है, एक सेकंड में कितने चक्कर लगा रहा है, एक सेकंड में कितने चक्कर लगा रहा है, ये इसकी क्या कहलाती है? आवृत्ति कहलाती है। ठीक है, यूनिट टाइम में जितने चक्कर लगा रहा है उसी उसको हम क्या कहते हैं दोस्तों, उसकी आवृत्ति बोलते हैं। ठीक है, फ्रिक्वेंसी बोलते हैं। तो एक यूनिट सेकंड में चक्करों की संख्या को क्या कहते हैं? आवृत्ति बोलते हैं। इसे हर्ट्ज में लिखते हैं, हर्ट्ज, एच जेड, हर्ट्ज में लिखते हैं। ठीक है, अगर इसको आप लोगों को लिखना है, फार्मूला लिखना है तो लिख लीजिए यहाँ पे, ये होता है एफ बराबर, आपको कभी-कभी कैलकुलेशन भी पूछेगा तो एफ बराबर आप लोग निकाल लीजिएगा one upon T, frequency equal to one upon T, जहां पे टी क्या होता है दोस्तों, टाइम पीरियड। ये टी क्या होता है, ये टी होता है दोस्तों टाइम पीरियड, ये टी होता है आपका टाइम पीरियड, जिसे हम लोग कहते हैं समय अंतराल। हाँ हाँ, दो दो, एक सेकंड में तीन चक्कर, फिर से देखो एक सेकंड में तीन चक्कर लग रहा है, एक सेकंड पूरा हो गया, लगभग डेढ़ चक्कर से भी कम लगा रहा है। ठीक है, तीन चक्कर देख लिया श्रीकांत, एक सेकंड में तीन चक्कर। देखो ध्यान से, आगे हम लोग बात करते हैं दोस्तों नेचुरल फ्रीक्वेंसी क्या होता है। अब देखो बहुत प्यारा सा चीज आपको बताने जा रहे हैं, तो पूरा ध्यान आप लोग सामने फोकस करिए। नेचुरल फ्रीक्वेंसी मतलब प्राकृतिक आवृत्ति क्या होती है। जैसे मान लीजिए मैं क्या कर रहा हूं, ये अपने मीन पोजीशन पे क्या है, ऐसे है, ये जो पेंडुलम है ये मान लीजिए अपने मीन पोजीशन पे है। अब मैं क्या कर रहा हूं दोस्तों, इसको डिस्टर्बेंस दे रहा हूं, डिस्टर्बेंस दे रहा हूं, उसके बाद नहीं कुछ कर रहा हूं मैं। एक बार मैंने क्या किया, मीन पोजीशन से इसको डिस्टर्ब किया, मीन पोजीशन से डिस्टर्ब किया, तो इस टाइम में वो एक सेकंड में जितने चक्कर लगाएगा उसको हम लोग कहते हैं नेचुरल फ्रीक्वेंसी। एक सेकंड में वो जितने चक्कर लगा रहा है उसको हम लोग क्या कह रहे हैं, नेचुरल फ्रीक्वेंसी कह रहे हैं। लेकिन ये ध्यान दीजिएगा कि हम एक बार केवल क्या कर रहे हैं, इसको डिस्टर्ब कर रहे हैं, उसके बाद हम कुछ डिस्टर्बेंस नहीं लगा रहे हैं, इस पे कोई डिस्टर्बेंस इस पे नहीं लगा रहे हैं। ठीक है, तो ये वाला जो वाइब्रेशन होता है इसे हम फ्री वाइब्रेशन कहते हैं कि केवल एक बार हमने क्या किया, इसको मीन पोजीशन से डिस्प्लेस किया है, मीन पोजीशन से केवल एक बार डिस्प्लेस किया, तो ये जो यहाँ पे आपको वाइब्रेशन दिखेगा इसको हम कहते हैं फ्री वाइब्रेशन। और इस कंडीशन में दोस्तों जो इसकी फ्रिक्वेंसी होता है, होती है, आवृत्ति जो होती है, उसे हम लोग कहते हैं नेचुरल फ्रिक्वेंसी, उसे हम लोग कहते हैं नेचुरल फ्रिक्वेंसी। तो यहाँ पे आप लोग लिख लीजिएगा ध्यान ऐसे ही कि क्या होता है, फ्री वाइब्रेशन के कारण, फ्री वाइब्रेशन के कारण से, फ्री वाइब्रेशन के कारण जो आवृत्ति, जो आवृत्ति उत्पन्न होती है उसे हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों? जो आवृत्ति उत्पन्न होती है उसे हम लोग कहते हैं नेचुरल फ्रीक्वेंसी। उत्पन्न होती है उसे नेचुरल यानी कि प्राकृतिक यानी कि स्वतंत्र, ठीक है, नेचुरल फ्रीक्वेंसी कहते हैं, ठीक है, नेचुरल फ्रीक्वेंसी कहते हैं। अच्छा, आप लोग एक चीज देख रहे होंगे कि जब मैंने एक बार डिस्टर्बेंस दिया था उसको नेचुरली, तो वो रुक क्यों जा रहा था? इसके पीछे का कोई रीजन बताएगा कोई प्यारे दोस्त? इसका रीजन बताएंगे। जैसे मान लीजिए मैं क्या कर रहा हूं, इसको डिस्टर्बेंस दे रहा हूं, ये रुक क्यों जा रहा है, ये चल, चल क्यों नहीं रहा है? सबसे क्वेश्चन है, बताओ सब लोग। जैसे मैंने एक बार इसको डिस्टर्बेंस दे दिया मान लीजिए, तो ये रुक क्यों जा रहा है? देखिए कुछ टाइम के बाद अभी रुक जाएगा, ऐसा क्यों हो रहा है? कोई बताएंगे? कोई बताएंगे? बताइए सब लोग, बताइए सब लोग इसका रीजन क्या है, ये रुक क्यों जा रहा है? जबकि मैं आपको एक चीज और दिखा रहा हूं अभी, एक चीज दिखाता हूं अभी। सर पेंडुलम वाली घड़ी ले दीजिए, रुकिए मैं आपको एक और चीज दिखाता हूं। Very good very good very good, क्या बात है। अरे आलोक गलत गलत गलत, नहीं नहीं, घर्षण घर्षण घर्षण, किसका घर्षण? रेजिस्टेंस ऑफ फ्लो, बहुत सही बहुत सही, very good very good. Vaccine, vacuum, vaccine नहीं बोलते इसको मिस्टर कबीर, वैक्यूम निर्वात, वैक्सीन नहीं। बिल्कुल बिल्कुल, very good very good. Gravity, अरे अरे अरे,
चल रहा है हाथ में पकड़ने चलेगा।
ठीक है, हाँ बहुत सही बहुत सही। देखिए ध्यान से, यहाँ पे देखिए, ये जब हिल डुल रहा है तो इसके आसपास में क्या है, फ्लूइड के पार्टिकल हैं। अब कई बच्चे कहेंगे सर फ्लूइड मतलब पानी, ऐसा नहीं होता है, फ्लूइड में हमारी दोनों आ जाती हैं, ठीक है। जो एयर है ना, वो एयर का क्या दिखाई दे रहा है आपको, रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है। क्यों दिखाई दे रहा है? फ्रिक्शन के कारण से। और ये क्या कर रहा है, उसी नाते रुक जा रहा है। अगर यहाँ निर्वात होता तो नहीं रुकता, ठीक है। अब सुनो ध्यान से, यहाँ पे मैं आपको एक बहुत ही प्यारा सा चीज बताने जा रहा हूं, जो होता है दोस्तों आपका रिजोनेंस, अनुनाद।
ठीक है, आइए देखते हैं वो क्या होता है रिजोनेंस। सुनिए ध्यान से सब लोग, यहाँ पे उधर कोई नहीं देखेगा। मैं क्या कर रहा हूं दोस्तों, पहले इसको क्या कर रहा हूं, एक बार मैंने डिस्टर्बेंस दे दिया, ठीक है, एक बार डिस्टर्बेंस दे दिया, ये क्या कर रहा है, जो इसमें फ्रीक्वेंसी आ रही है मान लीजिए वो नेचुरल फ्रीक्वेंसी है, ठीक है। अब इसको भूल जाइए। अब मैं क्या कर रहा हूं, इस पे क्या कर रहा हूं, एक्साइटेशन लगा रहा हूं, मतलब लगातार एक्साइटेशन लगा रहा हूं, लगातार एक्साइटेशन लगा रहा हूं, अनबैलेंस फोर्स लगा रहा हूं। अगर वो जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी है और उसके अलावा बाद में जो मैं क्या कर रहा हूं, फोर्स लगा के यहाँ पे फ्रीक्वेंसी दे रहा हूं, मतलब कि बल लगाने के बाद जो इसमें फ्रीक्वेंसी आ रही है, ठीक है, बल लगाने के बाद जो फ्रीक्वेंसी आ रही है, अगर दोनों की फ्रीक्वेंसी क्या हो रही है, बराबर हो जा रही है, तो उस घटना को हम लोग कहते हैं अनुनाद। क्या कहते हैं दोस्तों, रेजोनेंस कहते हैं, ठीक है। अब सुनो ध्यान से, मैं आपको एक दूसरा और प्यारा सा एग्जांपल बताता हूं। जैसे मान लीजिए कि कोई एक प्यारा सा दोस्त है, ठीक है, उसकी गर्लफ्रेंड है, ठीक है, उसकी गर्लफ्रेंड है। अब वो क्या है, देखिए उन दोनों की फ्रीक्वेंसी जो मैच कर रही है वो क्या है, नेचुरल फ्रीक्वेंसी है। उनकी फ्रीक्वेंसी क्या है, नेचुरल फ्रीक्वेंसी है। लेकिन किसी कारणवश क्या हो जा रहा है कि एक और दोस्त आ जा रहा है, वो क्या कर रहा है, फोर्सफुली क्या कर रहा है, फ्रीक्वेंसी पैदा करा रहा है, मतलब वो बढ़िया बढ़िया गिफ्ट दे रहा है। वो क्या कर रहा है, बढ़िया बढ़िया गिफ्ट दे रहा है। और जो उसका फ्रीक्वेंसी है वो फोर्स्ड वाला फ्रीक्वेंसी है, बल लगाने वाला फ्रीक्वेंसी है। अगर ये जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी है ना अभी कपल के बीच में, और ये जो अगला दूसरा वाला दोस्त है, अगर उसकी फ्रीक्वेंसी इसकी गर्लफ्रेंड से मैच कर गई, तो वहां पे क्या होता है दोस्तों, वहां पे दोस्तों क्या होता है, ये हार्ट ब्रेक हो जाता है। तो इसी तरह से जो रिजोनेंस होता है दोस्तों ना, रिजोनेंस भी बहुत ही भयानक परिघटना होती है, ठीक है, ठीक है, बात समझ में आया? अच्छा अच्छा, बात समझ में आया। मतलब जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी अभी कपल के बीच में है और वो जो अगला वाला दोस्त आया उसकी जब फ्रीक्वेंसी दोनों से मैच कर गई ना, तो इधर वाले जो आप हैं आपका फ्रीक्वेंसी कट जाएगा, वो नेचुरल फ्रीक्वेंसी जो फोर्स फ्रीक्वेंसी है वो हावी हो जाएगा, मतलब वो जो चॉकलेट मिल रहा है डेयरी मिल्क वाला वो हावी हो जाएगा। तो इस घटना को हम लोग कहते हैं अनुनाद। मतलब क्या निकला, आप डेफिनेशन सुन लीजिए ध्यान से कि नेचुरल फ्रीक्वेंसी और अगर फोर्स्ड फ्रीक्वेंसी दोनों क्या हो रही हैं, बराबर हो जा रही हैं किसी कारणवश, तो उस घटना को हम अनुनाद कहते हैं। इसीलिए बोला जाता है कि जब हमारे प्यारे जवान क्या करते हैं दोस्तों, मार्च करते हैं, किसी पुल पे जाते हैं, तो उनसे बोला जाता है कि कदम से कदम ना मिला के चलें। वैसे तो बोला जाता है कि हाँ कदम से कदम मिला के चलें, जो होता है ना मार्च करते हैं ऐसे ऐसे, तो पुल पे उनसे कहा जाता है कि सभी लोग कदम से कदम मिला के ना चलें, क्योंकि जो वहां पे पुल है उसकी कुछ ना कुछ नेचुरल फ्रीक्वेंसी है। अगर वो जो पैर वाली फ्रीक्वेंसी मैच कर गई, मतलब जो फोर्सफुली फ्रीक्वेंसी है उस फ्रीक्वेंसी से मैच कर गई, तो पुल क्या होगा, टूट जाएगा।
ठीक है, ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो ये होता है दोस्तों रिजोनेंस, और रिजोनेंस के कारण से क्या हो रहा है, दिल टूट रहा है। बाकी आप डेफिनेशन अब देख लीजिए, डेफिनेशन तो वही हो गया। अब व्हेन द फ्रीक्वेंसी, जब फ्रीक्वेंसी ऑफ एक्सटर्नल फोर्स, जो दूसरा वाला दोस्त है उसकी frequency is same as that of, किसके सेम हो जाता है, नेचुरल फ्रीक्वेंसी के, जो आप वाली फ्रीक्वेंसी है। ए स्टेट ऑफ रिजोनेंस, अनुनाद की घटना क्या होती है, तब पैदा हो जाती है। ठीक है, रिजोनेंस रिजल्ट क्या करता है दोस्तों, लार्ज एम्पलीट्यूड ऑफ वाइब्रेशन, जो एम्पलीट्यूड वाइब्रेशन का एम्पलीट्यूड होता है वो बहुत ही ज्यादा पैदा कर देता है, और जिसके, जिसके कारण से आप लोग कई सारी चीज फील करते होंगे कि हाँ क्या हो गया, पुल टूट गया, ऐसी ऐसी सारी चीजें आप सुनते होंगे। ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ठीक है, तो ये समझ में आ गया रिजोनेंस क्या होता है। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, हम लोग कुछ क्लासिफिकेशन पढ़ लेते हैं वाइब्रेशन के। अब आगे हम लोग वाइब्रेशन की क्लासिफिकेशन पढ़ लेते हैं। तो देखिए ध्यान से, इसको दो तरह से क्लासीफाई किया गया है। पहला देखिए ध्यान से क्या है दोस्तों, कि जो हमारे इलास्टिक मेंबर है उन पे किस तरह का फोर्स लग रहा है, इलास्टिक मेंबर पे कैसा बल लग रहा है। तो इलास्टिक मेंबर पे लगने वाले बलों के आधार पे दोस्तों ये दो तरह से क्लासीफाई किए गए हैं। कितने प्रकार से, दो तरह से। एक होता है दोस्तों आपका, एक, एक होता है दोस्तों आपका फ्री वाइब्रेशन, एक होता है दोस्तों आपका फ्री वाइब्रेशन, एक होता है फ्री वाइब्रेशन या नेचुरल वाइब्रेशन, इसी को आप लोग लिख लो यहाँ पे, या नेचुरल वाइब्रेशन, नेचुरल वाइब्रेशन, ठीक है। और ये दूसरा जो होता है दोस्तों, ये इसे हम लोग कहते हैं फोर्स्ड वाइब्रेशन, फोर्स्ड वाइब्रेशन, ठीक है, या बल लगा के हम जो वाइब्रेशन पैदा करते हैं उसे हम कहते हैं फोर्स्ड वाइब्रेशन। ये दोस्तों होते हैं जो आपके दो तरह के होते हैं। कौन कौन सा होता है, ये दो तरह के होते हैं। एक होता है डैम्प्ड, एक होता है डैम्प्ड और दूसरा होता है अनडैम्प्ड। इसका एक कैटेगरी है दोस्तों कि हाँ ये क्या होता है, इसका एम्पलीट्यूड कम होता जा रहा है या कांस्टेंट है, क्या है, ये उसी में आ जाता है। सिमिलरली ये भी जो होते हैं दोस्तों आपके दो तरह की कैटेगरी में आ जाते हैं। एक होता है डैम्प्ड, एक होता है प्यारे दोस्तों आपका डैम्प्ड, एक होता है अनडैम्प्ड। क्या होता है, अनडैम्प्ड, ठीक है।
फ्री वाइब्रेशन आपको पता हो गया होगा दोस्तों, क्या करना है जान के। जो फ्री वाइब्रेशन होता है दोस्तों, इसमें क्या होता है, मैंने क्या बोला आप लोगों से कि मैं क्या कर रहा हूं, इनिशियली क्या कर रहा हूं, कुछ डिस्टर्बेंस दे रहा हूं, उसके बाद इस पे मैं किसी तरह का कोई भी बल नहीं लगा रहा हूं। तो इस कंडीशन में जो वाइब्रेशन पैदा होता है उसको हम लोग कहते हैं फ्री वाइब्रेशन, स्वतंत्र रूप से वाइब्रेशन, ठीक है। और जो अगला होता है फोर्स्ड वाइब्रेशन, इसमें मैं क्या कर रहा हूं दोस्तों, अनबैलेंस फोर्सेस लगाता जा रहा हूं, अनबैलेंस फोर्सेस लगाता जा रहा हूं, अनबैलेंस फोर्सेस लगाता जा रहा हूं। इस कारण से जो वाइब्रेशन पैदा होता है इसको हम लोग कहते हैं फोर्स्ड वाइब्रेशन, ठीक है। ठीक है दोस्तों, अगला जो हम बात करें क्लासिफिकेशन का, ये सबसे महत्वपूर्ण है और ये आपके एग्जाम में हर साल पूछता है, यही सबसे महत्वपूर्ण है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। ये आपके एग्जाम में लगभग लगभग हर एक साल आता ही आता है, ठीक है। ध्यान दीजिए सब लोग यहाँ पे, ये तीन तरह के होते हैं दोस्तों। कौन कौन से होते हैं? ये तीन तरह के होते हैं। ध्यान दीजिए सब लोग यहाँ पे, कौन कौन से हैं वो तीनों प्रकार। एक होता है दोस्तों आपका लॉन्गिट्यूडिनल, एक होता है आपका लॉन्गिट्यूडिनल वाइब्रेशन। आपने स्ट्रेस पढ़ा होगा ना, स्ट्रेस, तीन तरह के स्ट्रेस आप पढ़ते होंगे, तीन तरह के, हाँ कि ना, मतलब बारी बारी से आप स्ट्रेस पढ़ते होंगे कि एक क्या हो रहा है, एक्सिस के अलोंग है, एक एक्सिस के परपेंडिकुलर है, एक ट्विस्टिंग के कारण से हम लोग पैदा करवा रहे हैं। वही तीनों चीजें यहाँ पे भी हैं, वही तीनों चीजें यहाँ पे भी हैं। एक होता है दोस्तों transverse vibration, transverse vibration, transverse vibration. एक होता है दोस्तों आप लोगों का टॉर्सनल वाइब्रेशन। कौन सा वाइब्रेशन? टॉर्सनल, टॉर्सनल वाइब्रेशन, ठीक है। ध्यान से देखो, ये किस आधार पे क्लासिफाई किया गया है, प्रत्यास्थ पिंड या पुर्जों को आधार प्रदान करने वाले वातावरण या पिंडों के उत्पन्न प्रतिबल के आधार पर। तो पहला क्या होता है दोस्तों, लॉन्गिट्यूडिनल वाइब्रेशन, यानी कि हिंदी इसका क्या हो जाएगा, अनुदैर्ध्य प्रतिबल। ट्रांसवर्स वाइब्रेशन अनुप्रस्थ प्रतिबल, ऐसे कुछ होता है, लंबकोणीय प्रतिबल। टॉर्सनल वाइब्रेशन मतलब मरोड़ वाला वाइब्रेशन या कंपन। अब सुनो ध्यान से, ये जो आपको दिख रहा है longitudinal vibration, transverse vibration, torsional vibration, same ये स्ट्रेस की ही तरह है। अगर वो एक्सिस के क्या हो रहा है दोस्तों, अलोंग हो रहा है ना, तो लॉन्गिट्यूडनल। अगर वो परपेंडिकुलर में हो रहा है तो उसको हम कहते हैं ट्रांसवर्स, अगर वो घुमाऊ वाला हो रहा है तो उसको कहते हैं टॉर्सनल वाइब्रेशन। अभी डिटेलिंग करेंगे इसके बारे बारे से। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं दोस्तों, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि हमारा फ्री वाइब्रेशन क्या होता है। क्या बात है, क्या ही चल रहा है कमेंट बॉक्स में।
अरे ये बातें क्लियर है जो मैं आपको बता रहा हूं पीछे, जो मैंने आपको बताया वाइब्रेशन क्या होता है, रिजोनेंस वगैरह क्या होता है, ये सारी चीजें आपको क्लियर है क्या? आ जाओ आगे बात करते हैं हम लोग फ्री वाइब्रेशन की। मैंने आपको फ्री वाइब्रेशन का लगभग डेफिनेशन बता दिया कि कोई एक बॉडी अपने मीन पोजीशन पे है, आप उसको थोड़ा सा डिस्टर्बेंस दे दो एक बार, उसके बाद डिस्टर्बेंस मत लगाओ लगाओ, ठीक है। उसके बाद आप डिस्टर्बेंस मत लगाओ, तो उस टाइम पे जो यहाँ पे वाइब्रेशन पैदा होते हैं दोस्तों, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, फ्री वाइब्रेशन, ठीक है। वेरी गुड वेरी गुड। तो ऐसे कंपन जो किसी पिंड को आरंभिक विस्थापन देने से ही उत्पन्न हो जाते हैं, व्योम पिंड पर जो वो बॉडी होता है उस पर कोई बाह्य बल नहीं कार्य करता है, तो इस तरह के कंपन को हम लोग क्या कहते हैं, स्वतंत्र कंपन बोलते हैं, फ्री वाइब्रेशन बोलते हैं, ठीक है। So these vibration which arise only by giving initial displacement to a body, किसी एक बॉडी को आप इनिशियल डिस्प्लेसमेंट दे दे रहे हो, उसके बाद कोई आप फोर्स नहीं लगा रहे हो, ठीक है। तो वो जो वाइब्रेशन डेवलप होता है दोस्तों, उत्पन्न होता है, उसे हम कहते हैं फ्री वाइब्रेशन, ठीक है। ये होता है फ्री वाइब्रेशन या नेचुरल वाइब्रेशन। नाम से ही लग रहा है, इसमें देखो क्या हो रहा है, किसी पे हम फोर्स लगा के वाइब्रेशन पैदा करा रहे हैं, उसको हम लोग कहते हैं फोर्स्ड वाइब्रेशन। तो यदि कोई पुर्जा या पिंड पे हम क्या कर रहे हैं दोस्तों, बल के कारण से जो कंपन पैदा होता है उस कंपन को हम लोग क्या कहते हैं, बल वाला कंपन। कोई हम एक्सटर्नल फोर्स लगा के कंपन पैदा करा रहे हैं तो उसे हम लोग कहते हैं बल वाला कंपन। तो when a body or part vibrate due to external force, कुछ एक्सटर्नल फोर्स लगा के अगर कोई बॉडी वाइब्रेट कर रहा है तो इसको हम लोग कहते हैं दोस्तों फोर्स्ड वाइब्रेशन, ठीक है, ठीक है। अगला बात करते हैं दोस्तों हम लोग, आगे जो बात आती है दोस्तों डैम्प्ड वाइब्रेशन। देखो इसको आप लोगों को फील करना है ना, यहीं से फील करो, देखो ध्यान से, डैम्प्ड वाइब्रेशन को फील करना है आपको, देखो ध्यान से, इसको मैंने डिस्टर्बेंस दिया, देखो ध्यान से, अब इसका एम्पलीट्यूड क्या हो रहा है, आयाम क्या हो रहा है, घटता जा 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 रहा है, एक टाइम पे आके क्या कर रहा है, रुक जा रहा है, एक टाइम पे आके रुक जा रहा है। तो इस तरह के हम वाइब्रेशन को कहते हैं डैम्प्ड वाइब्रेशन, ठीक है। तो ऐसे कंपन जिनका आयाम क्या होता है दोस्तों, हर कंपन साइकिल में क्या होता है, हर एक कंपन साइकिल में कम होता जाता है, तो उस तरह के वाइब्रेशन को हम लोग कहते हैं डैम्प्ड वाइब्रेशन, यानी कि संपीड़ित कंपन। अगर आपको इसका डायग्राम देख बनाना रहे मान लीजिए कभी भी, तो आप ऐसे बना बना सकते हैं दोस्तों। देखिए ध्यान से, जैसे ये एक साइकिल हो गया, इस एक साइकिल में आपको कुछ दिखा, अगले साइकिल में कम दिखा, फिर उसके अगले साइकिल में और कम दिखा, तो ये आपको कुछ डैम्प्ड वाइब्रेशन की कैटेगरी, जैसे एक साइकिल ये हो गया, ठीक है, 360 अंश तक एक साइकिल हो गया। उसके बाद 360 अंश तक अगर आपको दूसरा साइकिल बनाना है तो इसका जो एम्पलीट्यूड है, ये आयाम जो आपको दिख रहा है ना, इसको मान लीजिए A1, इसको मान लीजिए दोस्तों आप लोग A2 और इसको आप लोग मान लीजिए A3। यहाँ पे आपको क्या दिख रहा होगा कि हर बार क्या हो रहा है, हर एक साइकिल में इसका एम्पलीट्यूड क्या हो रहा है, कम होता जा रहा है। तो इस तरह के वाइब्रेशन को हम लोग कहते हैं डैम्प्ड वाइब्रेशन, ठीक है। बना लीजिएगा आप लोग इसको, ठीक है। ध्यान से देखिए इसका डेफिनेशन आप लोग अब, कि those vibration whose amplitude keeps decreasing, क्या कर रहा है, हर एक वाइब्रेशन में डिक्रीज होता जा रहा है, तो इसे हम कहते हैं डैम्प्ड वाइब्रेशन, ठीक। आगे हम लोग बात करते हैं दोस्तों, ये हो गया डैम्प्ड वाइब्रेशन। अगला हम बात करते हैं दोस्तों आप लोगों से लॉन्गिट्यूडिनल वाइब्रेशन क्या होता है। लॉन्गिट्यूडिनल वाइब्रेशन क्या होता है, जैसे ये कोई मान लीजिए एक शाफ्ट है, ठीक है, ये कोई एक शाफ्ट है, उसके नीचे मैंने एक मास लगा रखा है। अब मैं क्या कर रहा हूं, इस मास को खींच रहा हूं, नीचे नीचे लाके खींच रहा हूं। उसके बाद देख रहा हूं दोस्तों ये क्या कर रहा है, उसके बाद मैं देख रहा हूं ये क्या कर रहा है दोस्तों, उसके बाद ये क्या कर रहा है, ऊपर नीचे ऐसे मोशन कर रहा है, ऊपर नीचे मोशन कर रहा है, ठीक है। इस कंडीशन में दोस्तों जो इसमें वाइब्रेशन पैदा होगा इसको हम लोग कहते हैं, क्या कहते हैं, लॉन्गिट्यूडिनल वाइब्रेशन, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपके सामने एक कोई यहाँ पे, एक आपके सामने कोई मान लीजिए ऐसे मैं कॉलर ड्रा कर रहा हूं, ठीक है, ये कोई है एक बॉडी, ठीक। अब मैं क्या कर रहा हूं दोस्तों, यहाँ पे एक मास अटैच कर दे रहा हूं, यहाँ पे एक द्रव्यमान अटैच कर रहा हूं, मान लीजिए उसका द्रव्यमान यम है। अब मैं नीचे क्या कर रहा हूं, इसको पकड़ के खींच रहा हूं, नीचे क्या कर रहा हूं, पकड़ के खींच रहा हूं, नीचे की डायरेक्शन में पकड़ के खींच रहा हूं। अब जब मैं इसको खींचूंगा दोस्तों, तो जब खींचेंगे तो ये क्या होगा, पहले तो यहाँ पे कहीं पे आ जाएगा, तो इसका एक और ऐसे बगल में बना लेते हैं इसका दिखाने के लिए आपको, देखिए ध्यान से आप लोग यहाँ पे, ठीक है। मान लीजिए वो क्या कर रहा है, खींचने के बाद कहीं यहाँ पे आ गया, फिर जैसे ही हम इसको छोड़ रहे हैं वो कहीं यहाँ पे चला गया, ठीक है। ये है यम द्रव्यमान वाला ही, ठीक। खींचने पे क्या कर रहा है, वो नीचे की तरफ आ रहा है, छोड़ने पे क्या कर रहा है, ऊपर की तरफ आ जा रहा है। तो इस कंडीशन में इसमें जो वाइब्रेशन पैदा हो रहा है, कैसा पैदा हो रहा है दोस्तों, आप देख रहे होंगे कि इस एक्सिस के अलोंग पैदा हो रहा है, ठीक है। ये जो आपको एक्सिस दिख रही है, इसकी एक्सिस के अलोंग, मतलब इसके एक्सिस के लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस में पैदा हो रहा है। तो इस तरह के वाइब्रेशन को हम लोग कहते हैं लॉन्गिट्यूडिनल वाइब्रेशन, ठीक है। तो यहां पे आप लोग इसको लिख लीजिएगा कि किस पे हो रहा है, लॉन्गिट्यूडिनल एक्सिस, लॉन्गिट्यूडिनल एक्सिस, के अलोंग हो रहा है, तो आपको कुछ फील होगा। पहले क्या हो रहा है दोस्तों, खींचने पे क्या हो रहा है, टेंशन, खींचने पे क्या हो रहा है, टेंशन, छोड़ने पे क्या हो रहा है, कंप्रेशन, खींचने पे टेंशन, छोड़ने पे कंप्रेशन, हाँ कि ना भाई? तभी तो साइकिल ये तैयार होगा ना। भाई देखो ध्यान से, जैसे मैं खींच रहा हूं तो मान लीजिए ऊपर की तरफ खींच रहा हूं, छोड़ रहा हूं तो क्या हो रहा है, नीचे कंप्रेशन हो रहा है, फिर खींच रहा हूं ये टेंशन आ रहा है, फिर छोड़ रहा हूं तो ये क्या कर रहा है, कंप्रेशन कर रहा है। तो ये क्या कर रहा है, ऐसे साइकिल तैयार हो रहा है। इस तरह के वाइब्रेशन को हम कहते हैं लॉन्गिट्यूडनल वाइब्रेशन। बात समझ में आया? हाँ बहुत सही, बहुत सही, वो भी आप फील कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको इसको और अच्छे से फील करना है तो आप एक स्प्रिंग लीजिए, आप अपने हाथ में एक स्प्रिंग लीजिए, उसके नीचे क्या करिए, इस चार्जर को लगा दीजिए, ठीक है। उसके बाद क्या करिए, खींचिए उसको, उसके बाद आप क्या करिए, खींचिए, छोड़ दीजिए। वो क्या होगा दोस्तों, खींचेगा पहले, टेंसाइल फोर्सेस उसमें आएंगे, उसके बाद क्या होगा, वो कंप्रेस होगा, कुछ ना कुछ कंप्रेसिव फोर्सेस आएंगे, ठीक है। तो एक साइकिल तैयार जो होगा दोस्तों, वो वाला वाइब्रेशन क्या कहलाएगा, लॉन्गिट्यूडनल वाइब्रेशन। बहुत बढ़िया, वेरी गुड। आगे हम लोग बढ़ते हैं दोस्तों, जो अगली बात आती है आपकी, जो अगला है आपका ट्रांसवर्स वाइब्रेशन क्या होता है। ट्रांसवर्स वाइब्रेशन क्या होता है, देखिए ध्यान से, इसमें अगर आपको इसका डेफिनेशन लिखना हो तो यही चीज आप लिख सकते हैं कि मान लीजिए कोई एक यहाँ पे शाफ्ट है, ये कोई एक शाफ्ट है, ठीक है, उसको हम क्या कर रहे हैं, लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के अलोंग खींच रहे हैं, तो उसमें टेंसाइल और कंप्रेसिव फोर्सेस पैदा होते हैं, लगातार होता है ये चीज। तो इस तरह के वाइब्रेशन को हम कहते हैं लॉन्गिट्यूडनल वाइब्रेशन। और अगर, अगर मान लीजिए मैं क्या कर रहा हूं, इस कैटेगरी कंडीशन में क्या कर रहा हूं, ऐसे एक यहां पे भी कॉलर ले रहे हैं, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूं, नीचे सेम कंडीशन यहाँ पे एक मास लगा रहे हैं, ठीक है, नीचे सेम कंडीशन एक द्रव्यमान लगा रहे हैं, लेकिन अब थोड़ा सा इसमें अंतर है दोस्तों। वो क्या अंतर है कि मैं पहले क्या कर रहा था, इस एक्सिस के अलोंग खींच रहा था इसको, लेकिन अब मैं क्या करूंगा, इस एक्सिस के परपेंडिकुलर इसको क्या करूंगा दोस्तों, ट्विस्ट कराऊंगा। इस एक्सिस के, इस जैसे ये इसका एक्सिस है, खींचने की बात कर रहा था मैं, अब मैं क्या कर रहा हूं दोस्तों, इस एक्सिस के परपेंडिकुलर इसको क्या कराऊंगा दोस्तों, बेंडिंग कराऊंगा, बेंडिंग कराऊंगा, बेंडिंग कराऊंगा, ठीक है। परपेंडिकुलर डायरेक्शन में क्या कराऊंगा, बेंडिंग कराऊंगा। तो इस कंडीशन में जो इसमें पैदा होता है वाइब्रेशन, उसे हम लोग कहते हैं ट्रांसवर्स वाइब्रेशन। देखिए ध्यान से यहाँ पे क्या होता है ट्रांसवर्स वाइब्रेशन, यहाँ पे ध्यान दीजिए सब लोग। यदि मान लीजिए स्पिंडल लगे कॉलर को हम क्या कर रहे हैं, दाएं या बाएं, मतलब ये मान लीजिए मैं क्या कर रहा हूं, जब इसको मोशन करा रहा हूं, अगर मैं इसका पोजीशन आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूं यहाँ पे, जैसे मान लीजिए, मान लीजिए क्या हो रहा है दोस्तों, ये आपको शो कराना हो तो आपको कुछ ऐसा दिखेगा ना, ये आपको कुछ ऐसा दिखेगा, यहाँ पे कहीं पे आ गया मान लीजिए। उसके बाद अगर हम बाएं साइड में बात करें तो ये पोजीशन आपको कुछ ऐसा दिखेगा यहाँ पे, हाँ कि ना। ये यहाँ पे मैंने अनबैलेंस मास लगाया, ये जो यहाँ पे नीचे मास लगा हुआ वही है। अब मैं इसको क्या कर रहा हूँ, लेफ्ट और राइट डायरेक्ट साइड में क्या कर रहा हूँ दोस्तों, लेफ्ट और राइट साइड में क्या कर रहा हूँ दोस्तों, इसको बेंड करा रहा हूँ, ठीक है। इस एक्सिस के परपेंडिकुलर क्या कर रहा हूँ, बेंड करा रहा हूँ। तो मुझे एक बार यहाँ पे पोजीशन दिखेगा जब इसको मैं बेंड कराने के लिए खींचूंगा, दूसरे बार जब मैं इसको छोड़ूंगा तो ये इसका मेन पोजीशन है। मेन पोजीशन क्या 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 होगा दोस्तों, एक बार लेफ्ट साइड में, एक, एक बार राइट साइड में, एक बार लेफ्ट साइड में, एक बार राइट साइड में दिखेगा। तो उस कंडीशन में जो वाइब्रेशन पैदा हो रहा है उसी को हम लोग कहते हैं ट्रांसवर्स वाइब्रेशन, ठीक। तो डेफिनेशन देखिए इसका क्या होगा दोस्तों, लिखना देखिए यही है, आपको बना करके ही लिखना है कि मान लीजिए एक स्पिंडल लगे कॉलर को हम क्या कर रहे हैं, दाएं या बाएं गति करा रहे हैं, तो स्पिंडल में बेंडिंग के कारण से दोस्तों क्या होगा, टेंसाइल व कंप्रेसिव फोर्स पैदा होंगे। टेंसाइल व कंप्रेसिव आप बेंडिंग में देखते होंगे ना, जैसे मान लीजिए ऐसे कोई शाफ्ट है, ठीक है, ऐसे कोई शाफ्ट है। अब जब इस पे आप लोग ऐसे मान लीजिए कहीं सेंटर पे बल लगाएं, ठीक है, तो आपको क्या दिखता होगा, शाफ्ट कुछ ऐसे बेंड होता दिखता होगा, ये शाफ्ट कुछ ऐसे बेंड होता दिखता होगा। तो ये जो नीचे वाला फाइबर आपको दिख रहा है, नीचे वाला फाइबर, इसमें क्या होता है दोस्तों, इसमें क्या होता है दोस्तों, आपका टेंसाइल स्ट्रेसेस पैदा होते हैं। लेकिन जो इसका यही पास वाला फाइबर होता है, इसमें क्या होते हैं, आपके कंप्रेसिव स्ट्रेसेस दिखते हैं आपको, आप लोगों को। तो वही क्राइटेरिया यहाँ पे भी लग रहा है कि क्या होगा दोस्तों, टेंसाइल और कंप्रेसिव यहाँ पे फोर्सेस पैदा होंगे, और इसी को हम लोग क्या कहते हैं, ट्रांसवर्स वाइब्रेशन कहते हैं। हो गया डेफिनेशन इसका, सेम चीज है दोस्तों, बस और कुछ नहीं है। तो इस प्रकार के कंपनों को हम लोग क्या कहते हैं, इस प्रकार के कंपनों को जिसमें कॉलर या पिंड अनुदैर्ध्य अक्ष के क्या करता है, लंब रूप गति करता है, उसे हम कहते हैं लंबकोणीय कंपन। ठीक है, बात समझ में आई क्या? बात समझ में आई जो मैंने आप लोगों को बताया? बताइए सब लोग, क्या ये बातें सबको क्लियर हुई? ध्यान से देख लीजिए, यहाँ पे इसको मैं लिख दे रहा हूं, यहाँ पे स्पिंडल है, ये एक स्पिंडल है, ये क्या है दोस्तों आपका एक स्पिंडल है, ठीक। और ये क्या है दोस्तों आपका कॉलर है, कॉलर का द्रव्यमान क्या है, स्मॉल एम है। एक पोजीशन ये मान लीजिए कौन सा है, लेफ्ट पोजीशन, खींचने के बाद से ये कौन सा पोजीशन है, राइट वाला पोजीशन है, राइट पोजीशन, ठीक है। तो इस तरह के जो वाइब्रेशन पैदा होते हैं उसे हम लोग कहते हैं ट्रांसवर्स वाइब्रेशन।
अगली बात हम लोग करते हैं दोस्तों, ये ट्रांसवर्स वाइब्रेशन का डेफिनेशन हो गया। अगला हम लोग बात करते हैं टॉर्सनल वाइब्रेशन क्या होता है। टॉर्सनल वाइब्रेशन ध्यान से सुनिए सब लोग। यहाँ पे मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, एक कोई कॉलर है, ठीक है, ये कोई एक शाफ्ट है, इसके एक एंड पे मैंने एक कॉलर लगाया। इसको मैं क्या कर रहा हूँ, ऐसे जैसे कपड़ा ऐंठते हैं ना, कपड़ा कपड़ा धुलने के बाद जब मरोड़ करते हैं, एक एंड पे पकड़ के आप दूसरे एंड को ऐसे ऐंठिए। इस कंडीशन में जो यहाँ पे दोस्तों वाइब्रेशन पैदा होंगे ना, इस कंडीशन में जैसे मान लीजिए आपने मरोड़ा छोड़ दिया, मरोड़ा छोड़ दिया, आप ऐसा फील करके देख सकते हैं। कोई एक शाफ्ट लीजिए जिसको आप मरोड़ सकते हैं, मरोड़िए, छोड़ दीजिए, जो वाइब्रेशन आपको फील होगा ना, उस तरह के वाइब्रेशन को हम लोग क्या कहते हैं, टॉर्सनल वाइब्रेशन। अगर आपको ऐसे नहीं फील हो रहा है, मैं कोशिश करता हूं कि कुछ मरोड़ के दिखाऊं आपको, आप करके देख सकते हैं दोस्तों। जैसे मान लीजिए आप कोई एक मेंबर लीजिए जिसे आप ट्विस्ट करा सकते हो, ट्विस्ट करा के छोड़िए तो क्या होगा, उसके बाद जैसे छोड़ेंगे ना बहुत तेजी से क्या होगा, पीछे की तरफ आएगा। तो जब वो वाइब्रेशन करेगा ना, जो वाइब्रेशन करेगा उस तरह के वाइब्रेशन को हम लोग कहते हैं टॉर्सनल वाइब्रेशन, ठीक है। तो मान लीजिए मैं यहाँ पे अगर आप इसको डायग्राम दिखाना चाहूँ, यहाँ पे इसका एक डायग्राम आपको दिखाना चाहूँ, ये एक मान लीजिए कोई एक शाफ्ट है, ठीक है, या स्पिंडल है। स्पिंडल के एक एंड पे मैंने क्या किया, एक कॉलर लगा दिया, ये कॉलर है, ठीक। कॉलर का द्रव्यमान क्या है, स्मॉल एम के जी है, ठीक। अब इसको मैंने यहां से क्या किया, रोक रखा है। अब ध्यान से देखो, मैं इसको क्या कर रहा हूं, मोड़ रहा हूं, मरोड़ रहा हूं, मरोड़ रहा हूं, मरोड़ रहा हूं, मरोड़ रहा हूं, ठीक है। मरोड़ दिया जितना मैं मरोड़ सकता था। तो मरोड़ने के बाद देखिए, इसके बाद जैसे ही मैं इसको छोड़ूंगा दोस्तों, मरोड़ने के बाद जैसे ही मैं इसको मान लीजिए छोड़ूंगा ना, ये क्या होगा, बहुत तेजी से वापस आएगा, बहुत तेजी से वापस आएगा, ठीक है। और उस कंडीशन में जो यहाँ पे आप लोगों को दिखेगा, उस कंडीशन में जो आपको दिखेगा वाइब्रेशन, उस वाइब्रेशन को कहते हैं दोस्तों, हम कहते हैं मरोड़ वाइब्रेशन, ठीक है, मरोड़ वाइब्रेशन। देखो सिंपल सी बात है, डेफिनेशन नाम में ही लिखा हुआ है कि मरोड़ देंगे तो मरोड़ वाइब्रेशन पैदा होगा। अगर हम क्या कर रहे हैं, लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के इधर उधर मोशन करा के छोड़ रहे हैं, तो जो वाइब्रेशन फील होगा ना, उस वाइब्रेशन को हम लोग क्या कहते हैं, टॉर्सनल वाइब्रेशन। देखो अगर आप लोगों को सारे सारे चीजें फील करनी है तो कैसे फील कर सकते हो, मैं बता रहा हूं आपको। आप एक क्या करिए, कोई एक सरिया लीजिए, सरिया, ठीक है, आप उस पर क्या करिए, एक एंड से पकड़िए, दूसरे एंड से क्या करिए, ऐसे ऐसे लगाइए, ठीक है, अनबैलेंस फोर्स। आप वो देखेंगे जो वाइब्रेशन फील होगा ना आपको, उस वाइब्रेशन को हम लोग कहते हैं ट्रांसवर्स वाइब्रेशन। क्यों? क्योंकि इसका लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस ये है, उस लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के इधर उधर क्या कर रहा है, वो वाइब्रेट कर रहा है, ट्रांसवर्स वाइब्रेशन। एक स्प्रिंग लीजिए, उसके बाद खींचिए, छोड़ दीजिए, जो इसमें टेंसाइल और कंप्रेसिव वाइब्रेशन फील होंगे आपको ना, ऐसे ऐसे, उस वाइब्रेशन को हम लोग कहते हैं लॉन्गिट्यूडनल वाइब्रेशन। आप सिंपली एक क्या करिए, कोई एक मेंबर लीजिए, उस मेंबर को ऐंठ दीजिए, ऐंठने के बाद छोड़िए उसको, तो छोड़ने पे जो आपको वाइब्रेशन फील होंगे ना, ये इस हाथ में आपको सारा चीज फील होगा जब पकड़े रहेंगे आप इसको, उस वाइब्रेशन को हम लोग कहते हैं टॉर्सनल वाइब्रेशन, ठीक है। तो ध्यान से देखिए क्या होता है कि यदि स्पिंडल लगे कॉलर में हम क्या कर रहे हैं, कोई एक स्पिंडल लगा कॉलर है, ठीक है, स्पिंडल लगे कॉलर में हम क्या कर रहे हैं, मरोड़ घोड़ लगा करके मरोड़ रहे हैं उसको, और कुछ टाइम के बाद हम क्या कर रहे हैं, उस मरोड़ घोड़ को छोड़ दे रहे हैं, ठीक है, छोड़ दिया जाए यानी हटा लिया जाए, तो ऐसा करने पर स्पिंडल व कॉलर में एक मरोड़ कंपन उत्पन्न होता है, वही मरोड़ कंपन कहलाता है। इन कंपनों के कारण स्पिंडल व कॉलर में क्या होता है, सीयर स्ट्रेसेस पैदा होते हैं, ठीक है। तो ये हो गया दोस्तों आपका टॉर्सनल वाइब्रेशन। आगे हम लोग बात करते हैं दोस्तों कि हम इसको कैलकुलेट कैसे करते हैं। जैसे जो नेचुरल फ्रिक्वेंसी होती है उसको निकालने की कौन-कौन सी विधियां होती हैं, मेथड्स कौन-कौन से होते हैं। ये आपके एग्जाम में एक साल आया हुआ था, ये ऐसे पूछा हुआ था कि किसी एक विधि के बारे में उल्लेखित कीजिए, मतलब हम कितने प्रकार से नेचुरल वाइब्रेशन को कैलकुलेट कर, करते हैं, एक का क्या करना है आपको डिटेल में बताना है, ठीक है। तो इसको हम लोग कल डिस्कस करेंगे। एक बार हम क्या करते हैं, जितनी चीजें हमने यहाँ पे डिस्कस की है उसको क्या करते हैं, रिकॉल कर लेते हैं, ठीक है। तो इतनी बातें, अगर आपको यहाँ तक कोई डाउट है तो आप लोग पूछ लीजिए। मैं चीज़ों को क्या कर रहा हूँ, एक बार रिवाइज करा दे रहा हूँ जो जो मैंने आपको पढ़ाया है यहाँ पे। तो ध्यान से देखिए सब लोग यहाँ पे। सबसे पहले मैंने आप लोगों को बताया कि वाइब्रेशन क्या होते हैं। मैंने क्या कहा कि किसी भी बॉडी का इधर उधर मोशन करना, जैसे आपने क्या किया, डिस्टर्बेंस दिया, वो क्या कर रहा है, इधर उधर मोशन कर रहा है, इधर उधर क्या कर रहा है, मोशन कर रहा है। तो इस कंडीशन में जो इसमें वाइब्रेशन जो फील होगा मोशन आपको ना, उस फील, उस वाले फील वाले मोशन को हम कहते हैं वाइब्रेशन, ठीक। फिर मैंने आपको डेफिनेशन बताया कि कोई एक इलास्टिक मेंबर है जिसपे हम क्या कर रहे हैं, कुछ अनबैलेंस फोर्स लगा रहे हैं। तो अनबैलेंस फोर्स लगाने के कारण से जो आपको मोशन यहाँ पे पैदा होता दिखेगा उस मोशन को हम वाइब्रेशन कहते हैं। जैसे आप वॉशिंग मशीन पे हाथ रख के खड़े हो जाइए जब वो चल रहा हो, या पंप सेट मशीन को आप टच किए रहिए जब वो रनिंग कंडीशन में हो, तो आपको एक वाइब्रेशन फील होगा। पहले क्या होगा, ऐसे लगेगा, ऐसे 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 होगा ना, ऐसे ऐसे, वो भी एक वाइब्रेशन है। आप दौड़ के आइए, अपने हार्ट पे हाथ रखिए, क्या होगा, बहुत तेजी से आपको वाइब्रेशन फील होगा, ठीक है। भूकंप आया रहे तब भी आप फील कर सकते हैं कमरे में जा करके, ठीक। आगे हम लोग, अब मैंने आपको बताया कि कुछ इसमें टर्मिनोलॉजी होते हैं। एक होता है दोस्तों पीरियोडिक मोशन, तो एक ऐसी गति जो क्या करती है, बार बार क्या करती है, रिपीट करती है, रिपीट करती है, किसके सापेक्ष, मीन पोजीशन के सापेक्ष। उस तरह के मोशन को हम कहते हैं पीरियोडिक मोशन। उस पीरियोडिक मोशन में जो मैक्सिमम डिफ्लेक्शन होता है दोस्तों, मैक्सिमम डिफ्लेक्शन होता है उसे हम लोग कहते हैं एम्पलीट्यूड। और एक कंप्लीट साइकिल ये होता है, एक कंप्लीट साइकिल को पूरा करने में जो यहाँ पे टाइम लगता है उसको हम टाइम पीरियड कहते हैं। और एक सेकंड में, एक सेकंड में जितने चक्कर वो काट रहा है उसको हम लोग उसकी आवृत्ति बोलते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद मैंने आप लोगों को बताया कि ये कितने तरह से क्लासीफाई किए जा सकते हैं। तो पहला मैंने आप लोगों को बताया दोस्तों कि इस पे किस तरह के बल लग रहे हैं, ये रेजोनेंस मैंने बताया, दिल कैसे टूटता है, फिर मैंने क्लासिफिकेशन आपको बताया कि किस तरह के उस पर बल लग रहे हैं। एक मैंने बताया फ्री वाइब्रेशन क्या होता है, एक फोर्स्ड वाइब्रेशन क्या होता है। अगर वो क्या कर रहा हूँ मैं, कोई एक डिस्टर्बेंस दे के छोड़ दे रहा हूँ, ठीक है, उसके बाद क्या कर रहा है वो वाइब्रेट कर रहा है, कर रहा है, कर रहा है, रुक जा रहा है। तो इस कंडीशन में जो वाइब्रेशन पैदा होते हैं उसको हम लोग फ्री वाइब्रेशन कहते हैं। दूसरा क्या हो रहा है, मैं बार बार ऐसे क्या कर रहा हूँ, डिस्टर्बेंस देता जा रहा हूँ, डिस्टर्बेंस देता जा रहा हूँ, बल लगाए जा रहा हूँ, बल लगाए जा रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरह के वाइब्रेशन को हम लोग कहते हैं फोर्स्ड वाइब्रेशन। और ये वाला वाइब्रेशन सबसे खतरनाक होता है क्योंकि ये धीरे धीरे क्या करता है, जिस मशीन पार्ट पे लग रहा होता है उस मशीन पार्ट की लाइफ को क्या करता है, बर्बाद कर देता है, ठीक है। दूसरा क्लासिफिकेशन मैंने आपको बताया कि किस तरह के जैसे वहां उसका इन्वायरमेंट है, कैसे स्ट्रेसेस पैदा हो रहे हैं। एक होता है लॉन्गिट्यूडनल वाइब्रेशन, दूसरा होता है ट्रांसवर्स वाइब्रेशन, तीसरा होता है टॉर्सनल वाइब्रेशन। लॉन्गिट्यूडनल वाइब्रेशन में क्या होता है दोस्तों, अगर कोई एक मेंबर है, मैं क्या कर रहा हूँ, उसको खींच रहा हूँ, खींच करके क्या कर रहा हूँ, छोड़ दे रहा हूँ, ऐसे खींच रहा हूँ, खींच करके छोड़ दे रहा हूँ, उस कंडीशन में जो वाइब्रेशन उसमें पैदा होते हैं ना, उस वाइब्रेशन को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, लॉन्गिट्यूडनल वाइब्रेशन कहते हैं। अगर ऐसे मान लीजिए कोई एक स्पिंडल है, उसके नीचे कॉलर लगा हुआ है, उसके मैं क्या कर रहा हूँ, परपेंडिकुलर एक्सिस के लेफ्ट या राइट साइड में खींच करके छोड़ रहा हूँ, ठीक है। उसके लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस जो है उसके मैं क्या कर रहा हूँ, लेफ्ट या राइट में लाके खींच के छोड़ रहा हूँ, तो उस कंडीशन में आपको दिखेगा ऐसे कुछ वाइब्रेशन हो रहा है, ठीक है। इसमें कुछ वाइब्रेशन जो फील होगा उस वाइब्रेशन को हम लोग कहते हैं ट्रांसवर्स वाइब्रेशन, यानी कि लंबकोणीय वाइब्रेशन। अगर मैं क्या कर रहा हूँ, इसको मरोड़ रहा हूँ, मरोड़ करके छोड़ रहा हूँ ना, तो बहुत तेजी से ये वापस आएगा, ऐसे बहुत तेजी से वापस आएगा। इस कंडीशन में जो आपको वाइब्रेशन फील होगा उसको हम लोग कहते हैं टॉर्सनल वाइब्रेशन। तो ये होते हैं दोस्तों आपके क्लासिफिकेशन। कल हम लोग डिस्कस करेंगे कि इसको हम लोग कैलकुलेट कैसे करते हैं, कुछ इसके मेथड्स हैं, जैसे फ्री बॉडी डायग्राम मेथड हो गया, रहले मेथड हो गया, एनर्जी मेथड हो गया। तो उसमें से मैं आप लोगों को एक दो मेथड बताऊंगा, एक दो क्वेश्चन सॉल्व करवाऊंगा। कल ही हम लोग डिस्कस करेंगे कि इसके रिमेडीज क्या क्या होते हैं, इसको हम कैसे दूर करते हैं, इसके कारण क्या होते हैं। तो यहाँ तक अगर आप लोगों को किसी तरह का कोई भी समस्या, कोई परेशानी, तो आप लोग पूछ सकते हैं। बताइए सब लोग, क्या किसी प्यारे दोस्त को किसी तरह का कोई क्वेश्चन पूछना है यहाँ पे? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, वेरी गुड वेरी गुड। तो ये था दोस्तों आप लोगों का बेसिक इंट्रोडक्शन। कल हम लोग डिस्कस करेंगे कैसे इसको कैलकुलेट करते हैं, कैसे निकालते हैं, ठीक है। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, ठीक है ठीक है दोस्तों। तो फिर मिलते हैं कल, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, और जितनी चीज़ें मैंने आपको पढ़ाया इसको आप लोग रिवाइज कर लीजिएगा, क्योंकि यहीं से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में कि वाइब्रेशन क्या होता है, टाइप्स पूछे जाते हैं, कैलकुलेट कैसे करना वो तो मैं कल बताऊंगा आप लोगों को, ठीक है। Thank you so much Vasu, thank you. ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं कल। Bye bye, take care.